हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं बहुत ही हॉट टॉपिक पर बात करने वाला हूं। हॉट टॉपिक क्या दोस्तों? Interim maintenance. क्योंकि हॉट टॉपिक इसलिए कहा क्योंकि Interim Maintenance आप में से बहुत सारे भुक्तभोगी यहाँ पे होंगे जो कि कहते हैं कि सर हमारे मामले में सब कुछ था, सब परिस्थितियां हमारे फेवर में थी, लेकिन इंटरिम फिर भी बन गया। तो आज के समय पे अगर आप ये कहते हैं कि किसी का इंटरिम ना बंधे तो ये एक बेमानी सी बात लगती है। परिस्थितियां आप देखते हैं कैसी भी हो, लेकिन कुछ ना कुछ इंटरिम बंद ही जाता है। स्पेशली जब से रजनेश वर्सेस नेहा का जो Judgement है वो आया है, उसके बाद से कुछ ना कुछ इंटरिम वो भी from the date of application बंद ही जाता है। तो ये बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है। लेकिन दोस्तों अभी मैं जिस Judgement की बात करने वाला हूं ये लेटेस्ट Judgement है और इस Judgement में पत्नी का Interim Maintenance नहीं लगाया गया, उसे Interim Maintenance नहीं दिया गया, जबकि उसने बहुत सारे एलिगेशंस अपनी प्लेंट में लगाए थे और D. V Act के अंतर्गत मुकदमा दर्ज कराया था और Section 23 ऑफ D. V Act में जाकर के Interim Maintenance क्लेम किया था, लेकिन फिर भी कोर्ट ने Interim Maintenance देने से मना कर दिया। किन आधारों पर कोर्ट ने ऐसा किया, क्या चीजें कोर्ट ने देखी, सब कुछ आज के इस वीडियो में मैं आपको क्लियर करूंगा। और आपसे कहना चाहूंगा कि आपने अभी तक भी हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर ले, क्योंकि इस चैनल पर इस प्रकार के वीडियोज हर रोज आपको मिलते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों हम पहले पूरे मामले को समझ लेते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो वाइफ थी उसने डीवी का मुकदमा दर्ज किया और उसके अंदर अपने पति पर और उस अपने इन लॉज पर बहुत सारे एलिगेशन लगाए। उसने बताया 2008 में शादी हुई थी, उसके दो बच्चे थे, उसके पति और जो उसके इन लॉज थे वो उसको ताने देने लगे कि ये सामान कम लाई थी, शादी के पहले दिन से ही उसको ताने देने लगे। पति भी उनका साथ देने लगा, उससे बड़े-बड़े बर्तन मंजवाए जाते थे, उसके साथ अब्यूसिव और फिल्थी लैंग्वेज में बात किया जाता था। उसकी जब पहली प्रेगनेंसी थी उस दौरान उसकी टेक केयर नहीं की गई। उसके पति ने उसकी गर्दन दबाई और उसको मारने का प्रयास किया। वो पुलिस स्टेशन में गई, पुलिस ने एनसीबी दर्ज करी। वहां पे पति ने ये एक्सेप्ट किया कि वो आगे भविष्य में फ्यूचर में ऐसा कभी नहीं करेगा। इसके अलावा उसने बताया कि उन दोनों के बीच में जॉइंट फ्लैट लेने का डिसाइड हुआ था, जिसके लिए पत्नी ने 10 लाख रुपए का भुगतान भी किया था। इसके अलावा बताया पति जो है वो घर में अकेला सोता था, उसका उससे कोई मतलब नहीं था और वो बच्चों की भी देखभाल नहीं करता था। इसके अलावा एक एलिगेशन लगाया कि पति ने divorce डीड बना ली और उस पर जबरदस्ती उसको साइन करने के लिए बोला। अब दोस्तों पति ने इसका जवाब दिया, सारे एलिगेशन को डिनाई किया। 11/10/2018 को घर छोड़ करके चली गई थी, अपना स्त्रीधन और अपने सारे जो भी गहने सामान वगैरह वो ले गई थी, ये सब कुछ पति ने बताया। 11/10/2018 को उसने घर छोड़ दिया। इसके बाद पत्नी ने बताया कि 12/10/2018 को वो बच्चों को पति के पास छोड़ गई और उसके बाद पति ने बच्चों की कस्टडी अपने पास रख ली और बच्चों को कहीं छुपा लिया। फिर वो दोबारा से पुलिस स्टेशन गई और वहां पर जो पति था उसने उसे उसकी जॉब छोड़ने के लिए बोला। इसके बाद पत्नी ने कहा कि जो पति है उसने उसके साथ डीवी का एक्ट किया है और उसकी 1.5 लाख रुपए सैलरी है, 1 लाख रुपए अपने बिजनेस से कमाता है, तो इसलिए अब उसको 30,000 रुपए प्रति माह तो इंस्टॉलमेंट का चाहिए, मंथली इंस्टॉलमेंट फ्लैट की, और इसके अलावा 15,000 रुपए अपने Interim Maintenance के लिए चाहिए, और इसके अलावा बीस-बीस हजार रुपए दोनों बच्चों के लिए, यानी हर एक बच्चे के लिए 20,000 रुपए, यानी टोटल 40,000 रुपए बच्चों के Maintenance के लिए चाहिए। अब दोस्तों इस पर कोर्ट ने बहुत सारे पूर्व में किए गए फैसलों का हवाला लिया, यानी बहुत सारे मामले ऐसे जिनमें D. V Act के अंतर्गत Interim Maintenance देखा गया हो उनका हवाला लिया। और एक चीज बताई कि अगर D. V Act के अंतर्गत जाकर के आप कोई भी रिलीफ मांगते हो, चाहे वो Maintenance का हो, चाहे वो रेसिडेंशियल राइट का हो, चाहे वो कुछ और हो, वो आपको केवल तभी मिलेगा जब प्राइमा फेसिया आपकी कंप्लेंट जो है उससे ये साबित होता हो कि आपके साथ डीवी का इंसिडेंट घटा है। अब देखिए दोस्तों होता क्या है, आपकी कंप्लेंट्स में बहुत सारे एलिगेशन होते हैं और आप सब लोग बहुत ज्यादा घबराने लगते हैं कि उसने ये कह दिया, ये कह दिया, ये कह दिया, ये कह दिया। देख लीजिए मामला, इसके अंतर्गत कितने एलिगेशन थे, कुछ भी छूटा था, सारे हर प्रकार के एलिगेशन थे। यहां तक बोला था मेरा गर्दन दबा के मेरे को मारने का प्रयास किया, लेकिन सिर्फ कहने से कुछ नहीं होता। कोर्ट क्या कह रही है? कोर्ट ये कह रही है कि प्राइमा फेसिया यानी प्रथम दृष्टया ऐसा कोई एविडेंस नहीं है कि उसके साथ डीवी जैसी कोई घटना हुई हो। और अगर डीवी की घटना घटी ही नहीं, ये एक बेसिक एलिमेंट होता है डीवी के केस का, तो फिर डीवी के एक्ट के अंतर्गत आप किसी भी प्रकार का रिलीफ नहीं मांग सकते, चाहे वो Interim Maintenance ही क्यों ना हो। और कोर्ट ने कहा कि पत्नी यहां पर D. V Act के अंतर्गत किसी भी प्रकार का भरण पोषण यानी Interim Maintenance लेने की अधिकारिणी नहीं है, उसके लिए एंटाइटल नहीं है। और इस प्रकार से दोस्तों पति को बहुत बड़ी राहत मिल गई। तो दोस्तों आपके भी मामले ऐसे हो सकते हैं, इसलिए इसमें घबराना नहीं है, इसको फाइट करना है, चीजों को एनालाइज करना है, then आपको आगे अप्रोच करना है। आप लोगों की हेल्प के लिए Judgement का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर के आप इस पूरे मामले को जान सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और मामले की परिस्थितियां सेम होने पर अपने मामले में यूज भी कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं, तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.